हेलो फ्रेंड, स्वागत है आपका एक बार फिर से। आज मैं लेकर आया हूँ एक न्यू वैकेंसी का नोटिफिकेशन। जो वैकेंसी है UPSC union public service commission के अंडर में, और जो आईएएस और जो बाकी जो भी पोस्ट है उनका एग्जाम होता है उसके लिए जो ये है उसका नोटिफिकेशन जो आ गया है आज चौदह फरवरी को। और इस बार अगर वैकेंसीज की बात करें तो एक हज़ार छप्पन वैकेंसी जो इसमें आई है टोटल। और जो फॉर्म का लास्ट डेट की अगर बात करें तो पाँच मार्च 2024 तक आप फॉर्म को फिलअप कर सकते हो। ये लास्ट डेट रहेगा और छः बजे तक का टाइम रहेगा, आपको अप्लाई कर सकते हो। अगर इसके बाद जैसे कोई भी आपको अपने फॉर्म में चेंज करना हो या कोई भी मॉडिफिकेशन करना हो तो छः मार्च से लेके आप बारह मार्च तक अपना मॉडिफिकेशन कर सकते हो। इसके बाद में इन्होंने जो वो आंसर और नेगेटिव का वो बताया है तो उसको अपन स्किप करते जो भी इंपॉर्टेंट डिटेल्स है मैं बता देता हूँ। तो टोटल वैकेंसी जैसे मैंने बताया कि एक हज़ार छप्पन वैकेंसीज हैं और उसमें से चालीस वैकेंसीज है जो person with benchmark disability category से उनके लिए रिजर्व रखी गई, जिनमें से छः वैकेंसी जो है वो कैंडिडेट जो कि ब्लाइंडनेस और लो विजन है उनके लिए रिजर्व है, और बारह वैकेंसी जो है वो deaf and hard of hearing उनके लिए, और नौ वैकेंसी जो लोकोमोटर डिसेबिलिटी है उनके लिए रखी गई है। ठीक है, तो ये वैकेंसी जो है वो जो है बेंचमार्क डिसेबिलिटीज के पर्सन है उनके लिए रिजर्व रखी गई है। और उसके बाद अगर उन्होंने दिया है कि कौन कौन सी जो पोस्ट में कौन कौन से जो पर्सन है वो एलिजिबल हो सकते हैं जो डिसेबिलिटी जिनको है, तो उसके बारे में दिया। बाकी इसके बाद अगर बात करें एग्जाम सेंटर की तो आप ये देख सकते हो कौन कौन से एग्जाम सेंटर प्रीलिम्स के लिए अवेलेबल, कौन से जो मेंस के लिए एग्जाम सेंटर अवेलेबल है। और बात के बाद अगर बात करें कि एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है तो वही आपको इंडिया का सिटीजन होना चाहिए। बाकी जो आप रीड कर सकते हो, मोस्टली तो अपन इंडिया से ही आप अप्लाई करने वाले तो बाकी कुछ आपको पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। अगर एज लिमिट की बात करें तो जैसा कि सबको पता होगा जो यूपीएससी के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं या जो स्टूडेंट अभी नए हैं उनके लिए मैं बता देता हूँ कि जो मिनिमम एज रहता है यूपीएससी के लिए वो ट्वेंटी वन ईयर है, और मैक्सिमम एज की बात करें तो थर्टी टू ईयर रहता है। और उसके बाद जो अलग अलग कैटेगरी वाइज आपको रिजर्वेशन मिलता है, जैसे अगर आप एस सी और एस टी कैटेगरी से बिलोंग करते हैं तो आपको पाँच साल का रिजर्वेशन मिलता है, और अगर आप ओ बी सी से बिलोंग करते हैं आपको तीन साल का जो है वो एक्स्ट्रा एज रिलैक्सेशन आपको मिलता है। अगर आप कोई भी बेंचमार्क डिसेबिलिटी है तो आपको दस साल का इसमें जो है वो एज रिलैक्सेशन मिलता है, यानी फोर्टी टू ईयर तक अगर आप कोई भी डिसेबिलिटी है और उसके बाद आपका सर्टिफिकेट है तो फोर्टी टू ईयर तक आप अप्लाई कर सकते हो। ठीक है, उसके बाद बात करते हैं कि क्या हो एजुकेशन क्वालिफिकेशन क्या होना चाहिए। अगर कोई भी आपके पास कोई भी सब्जेक्ट से कोई भी आप सब्जेक्ट से ग्रेजुएट हो तो आप अप्लाई कर सकते हो। और इसमें अगर अटेम्प्ट की बात करें तो अगर ऐसा एस सी और एस टी कैटेगरी से आप अगर बिलोंग करते हो तो आपको अनलिमिटेड चांस अटेम्प्ट के मिलते हैं। अगर वही आप ओ बी सी कैटेगरी से बिलोंग करते हो तो नो चांस आपको मिलते हैं। और वही अगर पी डब्ल्यू डी कैटेगरी से हो तो आपको नो चांस जो मिलते हैं वो जनरल ओ बी सी और इकोनॉमिक वीकर सेक्शन उनको मिलता है। और अगर S C S T category से बिलोंग करते हो तो अनलिमिटेड चांसेस आपके पास रहते हैं।
ठीक है। और मैजिकल आपको मेडिकल और फिजिकल स्टैंडर्ड की बात करें तो आप एवरी एस्पेक्ट में फिट होने चाहिए। और फीस स्ट्रक्चर की बात करें तो अगर आप एस सी एस टी और फीमेल और बेंचमार्क डिसेबिलिटी से बिलोंग करते हो तो आपको वो कोई फ़ी नहीं पे करना पड़ेगा। और अगर आप जनरल या कोई भी अदर कैटेगरी से उनको सौ रुपये का फ़ीस है वो पे करना रहेगा। बाकी अप्लाई का आपको वेबसाइट पे जाके कर सकते हो, जो यूपीएससी की ऑफिशियल वेबसाइट है उस पर। और एग्ज़ाम का आप देख सकते हो कि क्या कुछ प्रोसेस रहेगा और क्या जो एग्ज़ाम का स्कीम रहेगा। तो टोटल मैं आपको बता देता हूँ, वैसे प्रीलिम्स में दो रहता है, एक तो सी सेट का होगा, दूसरा जनरल स्टडीज़ का होता है। जो दोनों आपका वो सी सेट तो आपको क्वालिफाई नेचर रहेगा और जो जनरल स्टडीज़ के बेसिस पे आपको जो है वो प्रीलिम्स में आपको क्वालिफाई किया जाएगा। एक मिनिमम कट ऑफ रहेगा। उसके बाद मेंस में अलग अलग आपके पेपर होंगे, जिसमें दो क्वालिफाई पेपर रहेंगे, जो आपको एक तो इंग्लिश लैंग्वेज का रहेगा और दूसरा जो रहेगा कोई भी आप लैंग्वेज चूज कर सकते हो। उसके बाद जो अगर अपन बात करें कि पेपर जो मेरिट में काउंट होंगे तो सबसे पहले पेपर वन रहेगा जो एस ए का रहेगा, जो कि टू फिफ्टी मार्क्स का होगा। और उसके बाद जनरल स्टडीज का पेपर होगा, जिसमें इंडियन हेरिटेज एंड कल्चर हो गया, या हिस्ट्री हो गया, या इंडियन जियोग्राफी हो गया एंड वर्ल्ड एंड सोसाइटी हो गया, वो टू फिफ्टी मार्क्स का रहेगा। और तीसरा पेपर जो होगा वो जनरल स्टडीज सेकंड का होगा, जिसमें governance, constitution, polity, social justice and international relations रहेगा, वो टू फिफ्टी मार्क्स का रहेगा। अगर चौथे पेपर की बात करें वो जनरल स्टडीज़ का रहेगा, जिसमें technology, economic development, biodiversity, environment, security and disaster management रहेगा, वो भी टू फिफ्टी मार्क्स का रहेगा। उसके बाद दो ऑप्शनल सब्जेक्ट जो आप चूज करोगे वो रहेंगे टू फिफ्टी मार्क्स के। तो टोटल ये सात पेपर होंगे और टोटल मार्क्स जो होगा वो सत्रह सौ पचास मार्क्स के होंगे। और उसके बाद आपका इंटरव्यू होगा टू सेवेंटी फाइव मार्क का। और टोटल अगर बात करें तो दो हज़ार पच्चीस मार्क का जो यूपीएससी का जो मेंस और इंटरव्यू रहेगा, तो इसी के बेसिस पे आपका मेरिट बनेगा। और उसके बाद आपको जो है पोस्ट अलॉटमेंट दिया जाएगा। अगर इसके अलावा कोई भी आप जानकारी चाहिए तो आप कमेंट कर सकते हो। Thank you.